क्या आप बता सकते हैं कि शान्थ होने का क्या मतलब है? Confused है? चलिए कोई बात नहीं आज हम आपको बताएंगे कि असल में शान्थ होने का क्या मतलब है एक छोटी सी कहानी के जरिये और साथ ही बेख करते हैं गेख जो बनी है आम से The Taste of India Podcast जिसका सार विभिन्दता में एकता है जहां भारत की सांस्कृतिक विभिन्दता को हम स्वादिष्ट वेंजनों के माध्यम से एक सूत्र में बांधेंगे इस कुकरी शो से अब आप बिना कंप्यूटर या बिना किताब छुए फोन के माध्यम से अपने ही किचन में इन स्वादिष्ट रेसिपीज को सुनते हुए बना सकते हैं इन रेसिपीज को आप हमारे वेबसाइट thetasteofindia.com पर भी पढ़ सकते हैं नमस्कार thetasteofindia podcast के इसने एपिसोड में मैं पूजा और मैं दिलिप आप सबका हार देख स्वागत करते हैं एक राजा था जिसे पेंटिंग से बहुत प्यार था एक बार उन्होंने अपने सेना पती से कहा कि राज्य में ये घोशना करवा दी जाए कि जो कोई भी उसे शान्ती को दर्शाती हुई पेंटिंग बना कर देगा वो उसे मू मांगा इनाम देंगे फैसले के दिन एक से बढ़कर एक चितरकार इनाम जीतने की लालच में अपनी अपनी पेंटिंग लेकर राजा के महल में पहुँचे राजा ने एक एक करके सभी पेंटिंग देखी और उनमें से दो पेंटिंग को अलग रखा दिया पहली पेंटिंग एक अत्ति सुंदर शान्त जील की थी उस जील का पानी इतना साफ था कि उसके अंदर की सतय तक नजर आ रही थी और उसके आसपास मौजूद पहाडों की छवी उस पर ऐसे उभर रही थी मानो कोई दरपन रखाओ उपर की और नीला आसमान था जिसमें रूई के गोलों के समान सफेद बादल तैर रहे थे जो कोई भी इस पेंटिंग को देखता उसको यही लगता कि शांती को दरशाने के लिए इससे अच्छी पेंटिंग तो हो ही नहीं सकती दूसरी पेंटिंग में भी पहार थे और वे बिलकुल रूखे बेजान थे वीरान थे और इन पहारों के उपर घने गरशते पादल थे जिनमें बिजलिया चमक रही थी घनगोर बर्शा होने से नदी उफान पर थी तेज हवाओं से पेड़ हिल रहे थे और पहाड़ी के एक और स्थित जर्ने ने रौद्र रूप धारन कर रखा था जो कोई भी इस पेंटिंग को देखता था यही सोचता कि भला इसका शांती से क्या लेना देना इसमें तो बस अशांती ही अशांती है ये सुन पहले चित्रकार से रहा नहीं गया वह बोला लेकिन महराज उस पेंटिंग में आखिर ऐसा क्या था जो आपने उसे इनाम देने का फैसला किया जबकि हर कोई यही कह रहा था कि मेरी पेंटिंग ही शान्ती को दर्शाने के लिए सर्विस रेस्ट है राजा ने कहा आओ मेरे साथ और ये बोलते हुए राजा चित्रकार को अपने साथ लेते चलते हैं दूसरी पेंटिंग के समक्ष पहुँच कर राजा बोले जरने की बाईी और हवा से एक तरफ जुके स्वरक्ष को देखो देखो इसकी डाली पर बने इन घोसलों को देखो देखो कैसे एक चिडिया इतनी कोमलता से इतने शांत भाव वप्रेम से पूर्ण होकर अपने बच्चों को भोजन करा रही है फिर राजा ने वहाँ उपस्तित सभी लोगों को समझाया शांत होने का मतलब ये नहीं है कि आप ऐसे सिती में हो जहां कोई शोर नहीं हो जहां कोई समस्या नहीं हो जहां कड़ी महनत नहीं हो जहां आपकी परिक्षा नहीं हो शान्त होने का सही अर्थ है कि आप हर तरह की अव्यविस्था, अशान्ती, अराजक्ता के बीच में होते हुए भी आप शान्त रहें, अपने काम पर केंद्रित रहें, अपने लक्ष की और अग्रिसित रहें अब सभी समझ चुके थे कि दूसरी पेंटिंग को राजा ने क्यों चुनाए, तो दोस्तों ऐसा कभी नहीं हो सकता कि हमारे इर्दगिर्द सब कुछ सही हो, सब कुछ अच्छा हो, और सब कुछ इतना शान्त हो कि हम उस शान्ती का मजा लेते हुए अपना काम कर सके, हमारे इर्दगिर्द हमेशा, हमेशा प्रॉब्लम्स रहेंगे, हमेशा अव्यवस्ता रहेगी, अशान्ती रहेगी, मगर ये माइने रखता है कि उस अशान्ती में आप कितने शान्त हैं, आप कितने अपने गोल्स, अपने लक्ष की और कितनी केंद्रित हो करके, कितनी फोकस्ट करके आप अपने लक्षे के और बढ़ रहे हैं इसी को शांती कहते हैं तो समझ गए ना शांती का मतलब क्या होता है अब तक तो समझ गए होंगे तो अगर समझ गए हैं तो बढ़ चलते हैं हमारे इस पॉड्कास्ट के अगले पड़ाओ की तरफ जो की है आज का रेसिपी औ बिल्कुल आम से ही बन रहा है, तो आज मैंने बेक किया है आम को लेकर, तो चलिए देखते हैं कि इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने किन किन चीजों को यूज किया है. But before that, a quick word for our sponsors. If you are a professional looking at the European startup scene, Germany is a place you cannot miss. Fortunately for you, there is StartupRad.io, the authority on German startups. This English-only podcast brings you fresh interviews each week. Most likely, you have never heard or read anything on these startups before in English, but you will in the future. Be ahead of the curve and subscribe to StartupRad.io podcast. Or check for the StartupRad.io internet radio station. Check your Alexa for the StartupRad.io skill as well. Now, let's get on to the ingredients for today's recipe. So, the ingredients for mango cake. So, for today's recipe, we have brought 1 cup of suji, 1 cup of aam pulp, 1 cup of chili, 1 teaspoon baking powder, 3-4 cup of milk, 1-4 cup of flour, flavorless oil, and 1-4 cup of badam. So, the ingredients for mango cake. So, the ingredients for mango cake is 1 cup of suji, 1 cup of mango pulp, you'll be needing approximately 1 cup of pulp, 1-5 cup of sugar, 1 teaspoon baking powder, 3-4 cup of milk, 1-4 cup of sugar, 1 teaspoon of baking powder, 3-4 cup of milk, 1-4 cup of oil, and 1-4 cup of almonds. तो आईए देखते हैं कि इस रेसिपी को बनाते कैसे हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें जो है सबसे पहले किया करना है कि मिकसर ग्राइंडर में मैंगो लेंगे और साथी साथ हम शुगर डालेंगे और उसके बाद इन तोनों चीजों को बिल्कुल smooth grind कर लेंगे, paste बना लेंगे और इसको आप side रख दें उसके बाद हमें mixer grinder फिर से लेना है जिसमें कि हम डालेंगे सूजी और उसको भी हम fine powder में grind कर लेंगे अगर तो आपको रवा मिलता है जो कि आजकल market में मिलता है, बिल्कुल fine कि पाउडर वाला रवा, अगर वो मिलता है तब तो आपको grind करने की ज़रुत नहीं है बट अगर आप normal रवा यूज कर रहे हैं यहापर तो आप उसको grind करने तो वहतर होगा उसके बाद हमें क्या करना है कि सूजी में हम डालेंगे तेल और mango जो हमने paste बनाया अभी अभी वो डालेंगे और इन सारी चीजों को डाल कर हम अच्छे से mix कर लेंगे और हम डालेंगे फिर उसमें आधा कप दूद का और फिर से एक बार mix कर लें उसके बाद इस mixture को हम तकरीबन 30 मिनट तक rest करने के लिए छोड़ देंगे 30 मिनट के बाद हमें इसमें डालना है baking powder और बचा हुआ जो दूद है वो डाल देंगे और उसके बाद इसे mix कर देंगे याद रखें कि बेकिंग पौड़र जब डाल देंगे इसके बाद इसे ज़ादा mix ना करें नहीं तो आपका केक जो है बिल्कुल हैवी बन जाएगा तो उसके बाद हमें क्या करना है कि इस mixture को हमें पोर करना है तो पोर करने के लिए क्या करना है कि एक टिन लेंगे baking tin जिसमें कि हमें तेल अप्लाई करना है अच्छी से चारो तरफ और उसके बाद उसमें थोड़ा सा आटा डाल कर चारो तरफ फैला लें और उसके बाद जो एक्सिस आटा है उसमें उसको टाप करके हटा दें यहां पर अगर आप यह प्रोसेस नहीं फॉलो करना चाहते तो आपके पास अगर बटर पेपर है तो आप वो यूज कर सकते हैं इसमें और उसके बाद क्या करना है कि हमें इस बैटर को इसमें पोर कर देना है पोर करने के बाद हमें इसे बेक करना है और बेक करने से पहले हम और अगर आप कोई भी दूसरे नट्स का इस्तमाल कर सकते हैं एविन आप चाहिए तो टूटी-फूटी का इस्तमाल कर सकते हैं इस रेसिपी में तो जो भी आपको अच्छा लगता हो वो आप डाल सकते हैं और उसके बाद हम इसे बेग करेंगे बेग करने के लिए हमें जो है आवन को प्रीहिट कर लेना है 180 डिग्री पर और इसके बाद हमें इसे बेग करने के लिए डालना है तकरीबन 55 मिनट में आपका केक बेग होकर तयार हो जाएगा आपको बीच बीच में एक बार बंद करके आप चाहे तो चेक कर सकते हैं कि आपका केक कितना पका है एक टूथबिक की सहायता से और जब आपका केक बेख हो जाए तब उसे आपको बिल्कुल ठंडा हो जाने देना है ठंडा होने के लिए आपको जो वायर मेश आता है उसके ऊपर इस के टिन को रखे और इसको ठंडा होने दें तकरीबन एक घंटे लग जाते हैं के को अच्छे तरीके से ठंडा होने में और ठंडा होने के बाद इसको निकालिये और कट कीजिये और इंजॉय कीजिये so the method of preparation for the recipe first take a mixer grinder and add the mango pulp and sugar and grind it to a smooth paste then set it aside then grind suji in a mixer grinder to a fine powder and add oil and mango pulp to the suji and whisk it well now add half cup of milk and mix everything well cover the mixture and set it aside for about 30 minutes after 30 minutes add baking powder and mix it well just ensure that you are not over mixing it because then your cake will be a little too dense then add the leftover milk and mix it well the cake batter consistency should be thick it should not become very loose now pour the mixture in a greased baking tin and bake it in a preheated oven at about 180 degree centigrade for about 55 minutes once the cake is baked take the tin out and take the cake out of the tin and keep it on a wire mesh for about an hour until it gets cooled down completely your tasty mango cake is ready to be served cut and enjoy so don't forget to visit thetasteofindia.com for the printable recipe card the show notes and also the step-by-step pictures of this recipe if you have any questions or comments you can post it in there and we'll be happy to respond to your questions the taste of india podcast is available on pretty much all podcasting platforms including apple podcast google podcast spotify jio saavan ghana caravan 2.0 and amazon prime music as well pick your favorite platform and give it a listen in there and if you like this podcast don't forget to share it with your friends and your relatives they'll also be able to make some very tasty and nice recipes at home that is all that we have for this week we'll be back again the next week with another interesting story and some tasty recipes until then keep listening to the taste of india podcast this is goodbye from dilip you all have a wonderful rest of the week so झाल झाल